हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में देखेंगे accounting के अंदर डिस्काउंट क्या होता है, डिस्काउंट कितने तरह के होते हैं और इसके बेसिस पे जनरल एंट्रीज कैसे करते हैं। दोस्तों यहाँ पे हमने डिस्काउंट दो तरह के पार्ट्स में डिवाइड किया है। डिस्काउंट एक्चुअली जो हम लोग परचेस या सेल करते हैं तो वहाँ पे हमें डिस्काउंट या तो रिसीव होता है या तो हम डिस्काउंट देते हैं। जैसे हम देखते हैं यहाँ पे एक Trade Discounts होता है, एक Cash discount होता है। दोस्तों Trade Discounts ऐसे डिस्काउंट होते हैं जो कि किसी प्रोडक्ट के ऊपर एज अ सेलर बायर को डिस्काउंट ऑफर करता है तो उसको हम Trade Discounts कहते हैं। एंड Trade Discounts बिल पे यानी अकाउंट्स बुक पे शो नहीं किया जाता। और Cash discount जो होते हैं वो ऐसे डिस्काउंट होते हैं जब बायर को पेमेंट करते समय जो डिस्काउंट दिया जाता है उसको हम Cash discount कहते हैं। Cash discount को बिल पे शो किया जाता है। दोस्तों यहाँ पे हमने Trade Discounts के कुछ सिंपल क्वेश्चंस लिए हैं जिनके बेसिस पे हम ये जान सकते हैं कि आखिर Trade Discounts की एंट्रीज कैसे करते हैं। दोस्तों हमने यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन लिया है, purchase goods worth 4000 from Supriya at 8% trade discount. तो सबसे पहले हम यहाँ अकाउंट बना लेते हैं। पहला अकाउंट बनाते हैं परचेस का, दूसरा अकाउंट बनाते हैं सुप्रिया का। और यहाँ परचेस हमारा नॉमिनल अकाउंट में आता है और ये हमारे लिए एक्सपेंस है और एक्सपेंस नॉमिनल अकाउंट के हिसाब से हमेशा डेबिट होता है। एंड हमारा सुप्रिया एक क्रेडिटर है और ये गिवर है और पर्सनल अकाउंट के हिसाब से जो हमारे गिवर होते हैं उसको क्रेडिट में रखते हैं। और इसकी एंट्री हम करेंगे purchase account debit to Supriya account. अब देखो यहाँ पे हमने 4000 में से 8% का Trade Discounts माइनस करके टोटल अमाउंट हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया हुआ है। तो यहाँ पे 320 रुपीज़ का जो हमारा Trade Discounts था वो हमने 4000 में से माइनस कर दिया। यहाँ पे एंट्रीज तो हमारा सिंपल ही है बट इसमें अमाउंट हमारा चेंज हो रहा है बिकॉज कि Trade Discounts यहाँ माइनस किया जाता है। तो सो आगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है goods are sold on credit to Dev 23,000 12.5% trade discount. अब देखो यहाँ पे 23,000 का जो हमने गुड्स सेल किया है इसमें 12.5% का Trade Discounts हम देंगे। तो यहाँ पे 12.5% का जो Trade Discounts अमाउंट आएगा वो हम 23,000 में से माइनस कर देंगे। आफ्टर एंड जो अमाउंट बचेगा वो हमें एंट्रीज में नोट करनी है। सो यहाँ पे सबसे पहले अकाउंट हम बनाते हैं सेल का, दूसरा अकाउंट बनाते हैं देव का। यहाँ पे सेल हमारे लिए इनकम है और इनकम नॉमिनल अकाउंट के कैटेगरी में आता है और नॉमिनल अकाउंट कहता है कि जो हमारे इनकम है उसको हमेशा क्रेडिट रखो। देव हमारे लिए डेटर है और डेटर यहाँ रिसीवर है और रिसीवर पर्सनल अकाउंट के कैटेगरी में आता है। पर्सनल अकाउंट हमारा कहता है जो रिसीवर है उसको आप डेबिट रखो। सो इसकी एंट्री हम करेंगे Dev account debit to sale account. अब देखो यहाँ पे देव अकाउंट में हमने यहाँ पे 20,125 रुपीज मेंशन किया बिकॉज ऑफ यहाँ पे 12.5% जो 23,000 का था वो हमने माइनस करके यहाँ पे नोट किया है। तो एक्चुअल में Trade Discounts को शो नहीं किया जाता बल्कि उसके टोटल अमाउंट में से डिस्काउंट कैलकुलेट करते हुए उसको माइनस कर देते हैं। रिमेनिंग अमाउंट हमारा यहाँ जनरल एंट्रीज में नोट की जाती है। इसी को आप Trade Discounts कहते हो। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, Goods are sold to Kailash the list price of one lakh at fifteen percent trade discount. दोस्तों यहाँ पे हम 15% का Trade discount 1 लाख का कैलकुलेट करेंगे तो टोटल 15,000 आएगा एंड 85,000 का जो अमाउंट है वो एक्चुअल अमाउंट सेल करेंगे। सो, यहाँ पे अकाउंट बनाते हैं सेल का, एक तो हमारा सेल अकाउंट बनेगा, दूसरा हमारा यहाँ बनेगा कैलाश का, क्योंकि हमने कैलाश को गुड्स सेल किया है। सो, यहाँ पे सेल हमारे लिए इनकम है और इनकम नॉमिनल अकाउंट के कैटेगरी में आता है और नॉमिनल अकाउंट के हिसाब से जो हमारे इनकम है उसको हमेशा क्रेडिट रखते हैं। और यहाँ पे कैलाश एक डेटर है जो कि रिसीवर है और रिसीवर हमेशा पर्सनल अकाउंट के अंदर आता है और पर्सनल अकाउंट कहता है कि जो रिसीवर है उसको आप डेबिट। सो यहाँ पे हमने इसको डेबिट किया एंड इसकी एंट्री हम करेंगे Kailash account debit to sale account. इसकी एंट्री करते समय यहाँ पे देखो कि हमारा टोटल अमाउंट 85,000 है बिकॉज ऑफ 15% का Trade डिस्काउंट हमने माइनस कर दिया 1 लाख में से। एंड देन नेक्स्ट देखते हैं Cash discount. दोस्तों यहाँ पे Cash discount जो होते हैं वो टू टाइप्स में डिवाइड होते हैं बिकॉज ऑफ कि हम जब परचेज करते हैं उस समय भी हमें Cash discount को देखना होता है और जो सेल करते हैं उस समय भी हमें Cash discount को देखना होता है। दोनों ही केस में Cash discount अलग-अलग अकाउंट में ट्रेड किया जाता है। जैसे हम लोग Trade डिस्काउंट के बारे में जाना था तो Trade डिस्काउंट में ऐसा कुछ नहीं था जिससे ये हमें अलग-अलग कैटेगरी में करना पड़े, बट अगर हम Cash discount की बात करें तो वहाँ पे आपको परचेस और सेल के बेसिस पे टू टाइप्स में अकाउंट बनाने पड़ते हैं। परचेस करते समय जो हमें Cash discount मिलेगा उस समय हमारा अकाउंट ओपन किया जाता है। डिस्काउंट रिसीव जो होता है वो हमारे लिए इनडायरेक्ट इनकम होता है और इनडायरेक्ट इनकम जो होता है नॉमिनल अकाउंट के हिसाब से इनडायरेक्ट इनकम को हमेशा क्रेडिट में रखते हैं। तो सो आप जब भी परचेस के समय Cash discount की एंट्री करेंगे तो वहाँ पे आप हमेशा याद रखेंगे कि डिस्काउंट रिसीव क्रेडिट होगा। दूसरा हमारा यहाँ पे सेल के लिए होता है एंड सेल के लिए जब हम Cash discount देंगे तो वहाँ पे अकाउंट ओपन करेंगे डिस्काउंट अलाउ। डिस्काउंट अलाउ हमारे लिए इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होता है और इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस नॉमिनल अकाउंट के हिसाब से डेबिट कहा जाता है। सो यहाँ पे आपने देखा परचेस के लिए डिस्काउंट रिसीव का अकाउंट ओपन किया जाएगा और सेल के लिए डिस्काउंट अलाउ अकाउंट ओपन किया जाएगा। डिस्काउंट रिसीव जो होगा वो क्रेडिट होगा और डिस्काउंट अलाउ जो होगा वो डेबिट होगा। सो फर्दर यहाँ पे इसके क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो देखते हैं क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे purchase goods from Ram 50,000 at 10% cash discount.
तो यहाँ पे सबसे पहला अकाउंट ओपन करेंगे राम का और दूसरा अकाउंट ओपन करेंगे कैश का और तीसरा अकाउंट ओपन करेंगे डिस्काउंट रिसीव का। सो दोस्तों यहाँ पे इसकी एंट्री करने वाले हैं Ram's account debit to cash account to discount receive account. यहाँ पे हमने राम का अकाउंट के आगे 50,000 मेंशन किया है बट Cash डिस्काउंट के आगे 45,000। ऐसा इसलिए क्योंकि हमने कैश 45,000 ही देना है क्योंकि 10% का डिस्काउंट हमें मिला है, तो 50,000 यहाँ पे टोटल इनको ऐड करने पर मिलना चाहिए। सो इस तरह से इसकी एंट्री करेंगे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आप देखते हैं, sold goods to Hari 30,000 at 10% cash discount. So दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट अकाउंट ओपन करेंगे हरी का और दूसरा कैश का और तीसरा डिस्काउंट अलाउ का। सो यहाँ पे आप इसकी एंट्री करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हमने लिखा cash discount, cash account debit, discount allow debit to Hari account. अब यहाँ पे कैश जो हमें रिसीव हुआ है वो 27,000 बिकॉज ऑफ हमने डिस्काउंट अलाउ किया है 3,000 का, तो जो डिस्काउंट हमने दिया वो 30,000 में से माइनस किया जाएगा और कुल मिला के हमें 27,000 रिसीव होगा। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, purchase goods to Abhi of 45,000 settle our account by paying cash of 44,500 and receive discount 500 rupees. यहाँ पे हमने अभी से 45,000 का गुड्स परचेज किया है एंड हमारे अकाउंट सेटल किए गए 44,500 रुपीज से 500 का डिस्काउंट हमें मिला। एंड इसकी एंट्री करेंगे यहाँ पे Avi account debit 45,000 rupees and cash जो हमने पे किया है 44,500 रुपीज़ का एंड डिस्काउंट रिसीव हमें मिला 500 रुपीज़ का, तो कुल मिला के 45,000 रुपीज़ आ जाता है दोस्तों इस तरह से। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, sold goods 4,000 to Neha on credit, receive cash from Neha in full settlement of her account 3,850 rupees. Actually यहाँ पे हमने डेढ़ सौ रुपये का डिस्काउंट हमने नेहा को दिया है जब हमने 4,000 का गुड्स सेल करा था। यहाँ पे इसकी एंट्री करते समय नेहा का अकाउंट बनाएंगे, दूसरा हमारा यहाँ पे कैश का होगा और तीसरा हमारा डिस्काउंट अलाउ होगा। सो यहाँ पे इसकी एंट्री करते हैं cash account debit to discount allow to debit and Neha account credit. So यहाँ पे आप देख रहे हो कि कैश में हमने 3850 रुपीज़ ही लिया है, डिस्काउंट अलाउ हमने 150 रुपीज़ का किया और नेहा से हमें 4000 रुपीज़ रिसीव हुए। तो इसमें टोटल हमारा नेहा से हमें केवल 3850 रुपीज़ ही रिसीव हुए, बट नेहा को हमने 4000 का गुड्स सेल कर दिया। सो इस तरह से हम लोग Cash डिस्काउंट की एंट्री करते हैं। सो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। दोस्तों हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए और भी लोगों तक शेयर करिए। नए वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।